दोस्तों, इससे पहले मैंने Instagram के ऊपर बहुत से वीडियो बनाए हैं। बहुत से वीडियो में मैंने टिप्स और ट्रिक्स बताए हैं जो कि मैं अपने क्लाइंट्स के लिए यूज करता हूं और उस वीडियो से काफी लोगों की मदद भी हुई है। उस वीडियो में हजारों कमेंट आए हैं, उसमें से कुछ कमेंट ऐसे थे जहां पे लोग बोल रहे थे कि सर अभी Instagram के जो एल्गोरिदम है वो थोड़ी सी चेंज हो गई है, जिसके कारण हमारी जो एंगेजमेंट है, जो रीच है, वो बहुत ज्यादा डाउन हो गई है। तो इसीलिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप अपने Instagram पोस्ट की रीच ज्यादा कर सकते हो, दस गुना रीच आप ला सकते हो। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, सब्सक्राइब नहीं की हो तो कर दो। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि रीच एक्चुअल में होता क्या है, क्योंकि बहुत लोगों को नहीं पता रहता। तो बेसिकली क्या होता है, आप जब कोई पोस्ट अपलोड करते हो Instagram में और वो जब लोगों तक पहुंचता है, लोगों के मोबाइल स्क्रीन में पहुंचता है, तो उसको बोला जाता है रीच, यानी आपकी पोस्ट उन तक रीच हुई है। तो हमारी जो पोस्ट है वो लोगों तक कैसे पहुंचेगी, और जब तक पहुंचेगी नहीं तो हमारी ना सर्विस लेंगे ना ही हमारा प्रोडक्ट लेंगे। तो देखो, रीच भेजने वाला काम कौन करता है? Instagram। Instagram की एल्गोरिदम होती है जो आपके पोस्ट को आपके ऑडियंस तक लेके जाती है, और जो एल्गोरिदम है उसके कुछ रूल्स होते हैं। उस रूल को सबसे पहले हम समझेंगे। देखो यार, Instagram की जो एल्गोरिदम है उसके रूल्स क्या होती है, सबसे पहले ये मैं समझाता हूँ आपको। फॉर एग्जाम्पल, आपने एक पोस्ट डाला है, ठीक है, तो Instagram क्या करेगा, सबसे पहले सौ लोगों को दिखाएगा। सौ लोगों में से अगर दस से पंद्रह लोग लाइक कर देते हैं, यानी दस से पंद्रह परसेंट अगर उसमें लाइक मिल जाता है, तो फिर Instagram क्या करेगा, उसके बाद और पाँच सौ लोगों को दिखाएगा। अगर पाँच सौ लोगों में से भी अगर दस से पंद्रह परसेंट लोग लाइक कर देते हैं, फिर वो हजार लोगों को दिखाएगा, और ये चीजें धीरे धीरे बढ़ती रहेगी। अगर रेशियो दस से पंद्रह हुआ तो धीरे धीरे जो आपकी पोस्ट है वो वायरल हो जाएगी। और दूसरा जो नेगेटिव साइड है, अगर आपने पोस्ट किया है और Instagram ने सबसे पहले सौ लोगों को दिखाया है, उसमें से सिर्फ दो से तीन परसेंट लोग ही लाइक करते हैं, तो आपकी पोस्ट जो है वो थम जाएगी, वो बाकी लोगों तक नहीं पहुंचेगी। क्योंकि Instagram की जो एल्गोरिदम है उसको लगेगा कि इस पोस्ट में कुछ ऐसा खास नहीं है जो लोगों को मजा आने वाला है, इसलिए जो आपकी पोस्ट है वो डाउन कर दिया जाएगा और लोगों तक रीच नहीं पहुंचाया जाएगा। तो इस चीज को अगर हम क्रैक कर लेते हैं तो हमारी जो पोस्ट है उसकी जो रीच और एंगेजमेंट दोनों बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। तो इसको क्रैक कैसे करेंगे, यही सबसे पहले हम समझते हैं। देखो, वो सबसे पहले आपको जो घोस्ट फॉलोवर है उनको अपने अकाउंट से डिलीट कर देना है। घोस्ट फॉलोवर बेसिकली वो होते हैं जो कि इनएक्टिव होते हैं, जिसने आपको फॉलो करके रखा हुआ है बट वो इनएक्टिव है, या फिर एक्टिव भी है तो आपके पोस्ट को ना लाइक करता है ना ही कॉमेंट करता है, बस देख के छोड़ देता है। तो सबसे पहले तो ऐसे लोगों को आपके अकाउंट से रिमूव कर देना है। हाँ, मुझे पता है फॉलोवर्स थोड़ा सा कम दिखेगा, बट देखो शॉर्ट टाइम में कम दिखेगा, लॉन्ग टर्म में फॉलोवर्स बढ़ जाएगा। क्योंकि Instagram क्या करता है, जब ऐसे घोस्ट फॉलोवर्स को दिखाता है और वो कोई रिएक्ट ही नहीं करता है, ना ही सेव करता है, ना ही कॉमेंट करता है, ना ही लाइक करते हैं, तो Instagram को लगता है यार इसका पोस्ट सही नहीं है, हटाओ इसको, हम एंगेज नहीं करवाएंगे, फिर रीच नहीं करवाएंगे, ठीक है, और आपकी जो पोस्ट है वो डाउन हो जाती है। तो सबसे पहले घोस्ट फॉलोवर को आपको अपने अकाउंट से रिमूव करना पड़ेगा। सेकंड चीज है, जो लोग इंटरेस्टेड है उन तक आपको पहुंचना पड़ेगा। जब आपके प्रोडक्ट में इंटरेस्ट लेने वाले लोगों तक आप पहुंचोगे तो ही आपके पोस्ट में लाइक्स, कमेंट, शेयर आएगा और आपकी पोस्ट जो है वो रीच करेगी, इंगेज होगी और आपके फॉलोवर्स भी गेन होंगे और आपको प्रॉफिट मिलेगा। तो इस टॉपिक में मैंने एक वीडियो में बात किया था, इसलिए मैं दोबारा उस टॉपिक में बात नहीं करूंगा। जब आप ये चीजें कर लेते हो, घोस्ट फॉलोवर को रिमूव कर देते हो, फिर आपको कुछ चीजें अपनानी पड़ेगी, तो उसके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं।
आपको देखना पड़ेगा कि आपकी Instagram की पोस्टिंग टाइमिंग क्या है। बेसिकली आप अगर Instagram बिजनेस यूज करते हो तो उसमें आप इनसाइट में जाओगे, वहां पे आपको टाइम का ऑप्शन मिल जाएगा, जहां पे आप देख पाओगे कि आपके जो फॉलोवर्स है वो कितने समय एंगेज रहते हैं, कितने समय वो एक्टिव रहते हैं, ठीक है। वो टाइम आप देख सकते हो और उसी टाइम में आपको पोस्ट करना है। जब आप पोस्ट करोगे आपके जो फॉलोवर्स है वो ऑनलाइन रहेंगे तो आपके पोस्ट में वो लाइक करेंगे और जो एंगेजमेंट है, जो रीच है वो बढ़ जाएगी। और ये रूल बड़े बड़े क्रिएटर फॉलो करता है। मैं ऐसे लोगों को भी जानता हूँ जिसके दो से तीन मिलियन फॉलोवर्स है, पर्सनली मैं उनको जानता हूँ, वो ये सारी चीजें देखते हैं। तो ये आपको देखना पड़ेगा। अगर आपका बिजनेस अकाउंट नहीं है तो बिजनेस में कन्वर्ट कर लेना। उसके ऊपर शायद मैंने वीडियो बनाया होगा, अगर बनाया है तो मैं आई बटन में उसके लिंक डाल दूंगा। सेकंड है दोस्तों ए बी टेस्टिंग। देखो ए बी टेस्टिंग क्या होती है वो हम समझते हैं। बेसिकली क्या होता है, आप एक ही पोस्ट बनाओ और उसकी ना आप हैशटैग वगैरह चेंज कर दो, ठीक है। फिर उसकी टाइमिंग आप चेंज करके देखो कि किसमें ज्यादा आपको एंगेजमेंट मिल रहा है। फॉर एग्जाम्पल आपने दो पोस्ट लिया, एक में आपने कुछ हैशटैग डाला और दूसरे में दूसरे टाइप का आपने हैशटैग डाला। उसके बाद आप समझो कि यार कौन से हैशटैग में ज्यादा रीच पहुंच रहा है, फिर आप उस तरह के हैशटैग को अपने नए पोस्ट पे यूज करोगे। इसको बोला जाता है ए बी टेस्टिंग। बेसिकली हम जब फेसबुक एड्स रन करते हैं तो हम ये चीजें फॉलो करते हैं। ए बी टेस्टिंग में आप फॉन्ट वगैरह भी चेंज करके देख सकते हो कि कौन सा फॉन्ट अच्छा दिख रहा है, या फिर कलर्स वगैरह चेंज करके आप देख सकते हो कि कौन सा कलर सही लग रहा है, मतलब कौन से कलर में ज्यादा एंगेजमेंट या फिर ज्यादा रीच मिल रही है, है ना। ये चीजें आप करोगे तो इसको बोलते हैं ए बी टेस्टिंग। थर्ड है दोस्तों इंगेज विथ your audience. देखो बस ऐसा है, कोई आपको अगर फॉलो कर रहा है ना तो यार कुछ आपको उसके साथ इंगेज करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल किसी बंदे ने आपको कमेंट किया है तो उसको कमेंट का रिप्लाई दे दो, उसके कमेंट को लाइक कर दो, ठीक है। या फिर कोई आपको फॉलो किया है तो उसको आप welcome message send करो। उससे क्या होती है, एक रिलेशन बिल्ड होती है। और एक बार जब रिलेशन बिल्ड हो गया ना, एक दूसरे को जान गए ना, तो जब वो अपने फॉलो लिस्ट से जब अनफॉलो करेगा ना तो वो आपको नहीं करेगा, ठीक है। इसको बोलते हैं एंगेजमेंट। तो आपको थोड़ा सा उनसे एंगेज करना है। अगर आपको लगता है कि मैं उसको फॉलो बैक कर सकता हूँ तो आप फॉलो बैक भी कर देना, इसमें आपका कोई लॉस तो नहीं है। उनको एक रिलेशन बिल्ड वहां फील होगा जो कि आपके लिए काफी ज्यादा प्रॉफिटेबल हो सकता है। और जब उसको मैसेज करोगे ना तो उसके एक प्रॉफिट भी होता है। पता नहीं आपने कभी ये चीजें नोटिस की क्या। फॉर एग्जाम्पल आप फेसबुक में किसी से बात कर रहे हो ना मैसेज में, तो उसके बाद क्या होगा, वो अगर कोई पोस्ट डालेगा ना तो आपको दिखना शो हो जाएगा। तो वैसे ही अगर आप किसी को डी एम करते हो, पर्सनली बात करते हो, तो जब आप कोई इमेजेस अपलोड करोगे ना तो उसको शो होगा, ठीक है। ये एल्गोरिथम है Instagram और फेसबुक की। तो आप अगर किसी को मैसेज करते हो तो आपकी रीच भी इनडायरेक्टली बढ़ जाएगी। फोर्थ है दोस्तों आस्क क्वेश्चन। दोस्तों आपके जो फॉलोअर्स है ना उसको ना बीच बीच में थोड़ा बहुत क्वेश्चन पूछते रहो। अब क्वेश्चन कैसे पूछोगे, डायरेक्ट डी एम तो करोगे नहीं, तो स्टोरी में ना आप क्वेश्चन पूछ सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपने स्टोरी में दो फोटोज डाला या फिर दो प्रोडक्ट डाला और वहां पे पूछ लिया which one is good, अगर लेना होगा तो आप कौन सा लोगे, ठीक है। ऐसा अपना क्वेश्चन वहां पे पूछ सकते हो। तो उससे क्या उसको भी लगेगा कि नहीं यार ये हमसे पूछा जा रहा है, साथ ही साथ आपको भी आइडिया हो जाएगा आपके जो फॉलोवर्स है उनका इंटरेस्ट क्या है, ठीक है। इस तरीके की चीजें आप कर सकते हो। साथ ही साथ आस्क क्वेश्चन वाला भी पूछ सकते हो कि आपको कौन सा प्रोडक्ट चाहिए, आपको कौन सी सर्विस चाहिए, आप क्या ढूंढ रहे हो, आपकी बिजनेस में क्या इशू आ रहा है, जिस भी फील्ड से आप हो उससे रिलेटेड आप क्वेश्चन पूछ सकते हो। तो उससे क्या होगा, आपके फॉलोवर्स की जो तकलीफ रहेगी, जो प्रॉब्लम रहेगी ना, उसको आप समझ पाओगे और उसके हिसाब से अपनी प्रोडक्ट या फिर सर्विस आप बिल्ड कर पाओगे। और जब वो चीजें पोस्ट करोगे ना तो उससे भी आपकी जो एंगेजमेंट है वो काफी ज्यादा बढ़ जाएगी। फिफ्थ है दोस्तों रन एड्स। दोस्तों रन एड्स सबसे बढ़िया है, जहाँ पे आपको थोड़े से पैसे तो लगाने होते हैं, बट उससे क्या होता है नए फॉलोवर्स आ जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप अगर रील्स वगैरह में काम करते हो, आप बहुत सारे रील्स पहले बना लो, बनाने के बाद आप उसका एड रन कर सकते हो। कोई भी एड से डायरेक्ट आपके अकाउंट में आके अगर आपका कंटेंट अच्छा है तो आपको फॉलो करेगा और उससे भी आपकी रीच बढ़ेगी। एड्स का सबसे प्रॉफिटेबल चीज ये होती है कि उससे आप अपने हिसाब से आप लोग चूज कर सकते हो कि यार जो बंदा है वो बीस साल का होगा वही मेरा सिर्फ रील देखेगा, फिर मेरी पोस्ट देखेगी, ठीक है। इस टाइप से आप एड्स के थ्रू अपनी ऑडियंस खुद चूज कर सकते हो। तो दोस्तों ये कुछ तरीके हैं जहां से अपने Instagram की रीच ग्रो कर सकते हो। और आपको कोई क्वेश्चन है Instagram के रिलेटेड तो नीचे आप कमेंट में पूछ लेना। मेरी Instagram की आईडी भी है नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पे जाके फॉलो भी कर सकते हो। और बैकग्राउंड में थोड़ा बहुत नॉइस आ रहा होगा, अब उसके लिए मैं कुछ कर नहीं सकता क्योंकि अभी मैं सेटअप वगैरह थोड़ा सा रेडी कर रहा हूँ, तो थोड़ी सी तकलीफें होगी, तो उसके लिए यार सॉरी। बाकी आपको अगर किसी नए टॉपिक में वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट करना, हम उसके ऊपर वीडियो जरूर बनाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को यहाँ पे खत्म करते हैं, मिलेंगे एक नई वीडियो में। तब तक दोस्तों अपना ख्याल रखना, बाय, टेक केयर।